हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप लोग को बताने वाला हूं कि आप लोग प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर को कैसे डाउनलोड कर सकते हो। अगर आप लोग एग्ज़ाम देने जा रहे हो तो आप लोग प्रीवियस ईयर यानी पिछले साल के पेपर्स को ज़रूर देख लेना। पिछले साल के पेपर से आपकी काफ़ी हेल्प हो जाएगी, चाहे आप B A, B S C, B com के स्टूडेंट हो या M A, M S C, M com के स्टूडेंट हो, किसी भी ईयर के स्टूडेंट हो, आप लोग एक बार पिछले साल के पेपरों को ज़रूर देख लेना। पिछले साल के पेपरों को देखने से आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प होने वाली है। आपको पेपर के पैटर्न का पता चल जाएगा, लॉन्ग क्वेश्चन, शॉर्ट क्वेश्चन वगैरह कितने कितने नंबरों के होते हैं, कहाँ कहाँ से पूछे आते हैं, कैसे कैसे क्वेश्चन आते हैं। तो सभी यूजी पीजी रेगुलर प्राइवेट के छात्र एग्ज़ाम देने से पहले पिछले सालों के पेपर को ज़रूर चेक कर लेना। तो चलिए मैं आप लोग बताता हूँ कि आप लोग पिछले साल के पेपरों को कैसे देखोगे, डाउनलोड भी कैसे करोगे। तो आप लोग अपने मोबाइल फ़ोन में गूगल को ओपन कर लें और ओपन करने के बाद में सर्च बार में टाइप करेंगे M J P R U previous year question paper P D F. Search करने के बाद में पहली वाली साइट पर क्लिक कर देंगे W W W dot M J P R U online dot com और इस पर क्लिक करने के बाद में अब आपके सामने यहाँ पर सारे कोर्स आ जाएंगे। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि select course B A, B S C, B com, B Ed, B B A, M A, सारे कोर्स आपके सामने आ जाएंगे। आप लोग अपने कोर्स को सिलेक्ट कर लें जिस कोर्स की आपको पेपर देखने हैं। तो मान लीजिए हम यहाँ पर बी ए के पेपर देखते हैं, तो बी ए वाले ऑप्शन पर हम क्लिक करेंगे। अब यहाँ से हम ईयर सेलेक्ट कर लेंगे कि हमें कौन से ईयर के पेपर देखनी है, फर्स्ट ईयर के, सेकंड ईयर के या फिर थर्ड ईयर के। और नीचे सेमेस्टर सिस्टम भी है, सेमेस्टर सिस्टम के भी आप लोग पेपर देख सकते हैं। तो अब हम यहाँ से थर्ड ईयर के पेपर सेलेक्ट करते हैं। थर्ड ईयर ऑप्शन हमने सेलेक्ट कर लिया। अब यहाँ पर कई सारे पेपर आपको दिख जाएंगे। जो पेपर आपको देखना हो उस उस पेपर को आप लोग देख सकते हैं। अब मान लीजिए हमें हिंदी लिटरेचर के पेपर देखने हैं, तो हिंदी लिटरेचर में हमें फर्स्ट देखना है या फिर सेकंड देखना है, वो आप लोग कोड से पता करें। पेपर का कोड यहाँ पर लिखा आपको मिल जाएगा। अब जो पेपर आप लोगों को देखना होगा आप लोग उस पेपर पर क्लिक कर देंगे। अब क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आपको दिखेगा डाउनलोड। डाउनलोड का बटन आपको यहाँ पर दिख जाएगा। जो भी पेपर आपका होगा वो यहाँ पर आपके सामने आ जाएगा और यहाँ डाउनलोड का बटन दिख रहा होगा, आप लोग इस पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करते ही पेपर आपका डाउनलोड हो जाएगा और ये किसी भी फाइल में आपके सामने ओपन हो जाएगा। आप लोग अंदर से अगर इसको ओपन भी कर सकते हो। ओपन करने के बाद में आपके सामने पेपर की पीडीएफ ओपन हो जाएगी। इस तरीके से आप लोग पेपर की पीडीएफ को डाउनलोड कर लेना। पिछले साल के पेपर से आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प होने वाली है। पेपर का पैटर्न, पेपर में कैसे कैसे क्वेश्चन आते हैं, सारा आप यहाँ से समझ जाओगे। अब अगर यहाँ से आप लोगों को एमए वगैरह के पेपर देखने हैं तो आप लोग एमए पर क्लिक करें। अब क्लिक करने के बाद में आपके सामने ईयरली सिस्टम भी है और सेमेस्टर सिस्टम भी है। तो ईयरली में अगर आप लोग फर्स्ट ईयर के हैं तो पार्ट वन पर क्लिक कर दें, सेकंड ईयर के जो है पार्ट टू पर क्लिक कर दें। पार्ट वन पर हम क्लिक करते हैं। अब पार्ट वन के पिछले साल के पेपर आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। आप लोगों को जो पेपर डाउनलोड करना है आप लोग पेपर का कोड देख लें, फर्स्ट पेपर सेकंड पेपर आप लोग कोड से पहचान लें।
और पेपर का कोड देखने के बाद में आप लोग उस पेपर पर क्लिक करते हैं जो आपको डाउनलोड करना है। अब क्लिक करने के बाद में आप लोग नीचे आएंगे। अब यहाँ पर आपको डाउनलोड का बटन दिखेगा, आप लोग इस पर क्लिक करेंगे तो क्लिक करते ही ये पेपर आपका डाउनलोड हो जाएगा। आप लोग इसको क्लिक करके आप लोग इसको किसी फाइल में ओपन करके देख सकते हैं। तो अब हमें आप लोगों को पेपर दिखाने की ज़रूरत नहीं है। जितने पेपर आपको देखने हैं, जो पेपर आपको देखना हो वो आप लोग साइट से डाउनलोड कर सकते हैं। फ्री ऑफ कॉस्ट ये पेपर हैं, कोई सा भी पेपर आप लोग यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो ठीक है, इस तरीके से आप लोग किसी भी पेपर की पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। तो अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, अपने सभी दोस्तों में शेयर करें और इसी प्रकार की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लें, जिससे कि आपको आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन भी मिलते रहें।